Hello everyone, welcome to my channel. We will learn today learning and pedagogy. The chapter is, जो लर्निंग एंड पेडागोजी से जो चैप्टर होगा वो होगा basicprocessofteachingandlearning। So video को स्किप ना करें, पूरा पूरा वीडियो देखें और अपने नॉलेज को इंक्रीज करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो आज हम लोग जानेंगे teaching मेथड के बारे में। सबसे पहले जो मैं आपको बताऊंगा teaching मेथड से मॉन्टेसरी पद्धति के बारे में। यह विधि डॉक्टर मारिया मॉन्टेसरी ने दी थी। यह तीन से सात वर्ष के आयु वर्ग के शिक्षार्थियों को विशेष प्रकार की शिक्षा देने पर जोर देता है। इस बात से तो आप अवगत हो गए कितनी वर्ष की आयु होनी चाहिए, तो ये बता रहा है तीन से सात वर्ष। इस पद्धति में बच्चा स्वतंत्र रहता है, यानी बच्चे में फ्रीडम होती है और वो इसे स्वयं करके लर्निंग बाय डूइंग यानी स्वयं करके सीखता है। इस पद्धति में बच्चे की इंद्रियों और मांसपेशियों को प्रशिक्षित किया जाता है, यानी बच्चे को सिखाया जाता है कि आपको कैसे ये काम करनी है, उसके इंद्रियों का, उसके मांसपेशियों को प्रशिक्षित किया जाता है। इस बात से आप अवगत हो गए। हम लोग आगे जान लें आगे क्या कहा जा रहा है। परियोजना पद्धति। अब जो आता है वो क्या आता है, वो आता है प्रोजेक्ट मेथड। अब प्रोजेक्ट मेथड को आप कैसे समझेंगे, तो सबसे पहले इसके जो पॉइनियर थे यानी इसके जो जनक थे, फाउंडर थे, वो जॉन डेवी थे। फादर कौन थे, डब्ल्यू एस किलपैट्रिक। देखिए यह पॉइनियर जॉन डेवी है यानी जॉन डेवी, लेकिन इसके फादर कौन है, तो डब्ल्यू एच किलपैट्रिक। यहाँ से प्रश्न आपके ctet के एग्जाम में, न केवल ctet के एग्जाम में बल्कि राज्य के जितने भी टेट के एग्जाम होते हैं उसमें पूछे ही पूछे आते हैं। यह प्रगतिशील शिक्षा का एक रूप है। अब आप यह प्रश्न करें कि आखिर परियोजना पद्धति किस पर जोड़ एम्फेसिस करता है, तो यह प्रगतिशील शिक्षा का एक रूप है जो एक केंद्रीय विषय के आसपास पाठ्यक्रम और कक्षा की गतिविधियों का आयोजन करते हैं। तो आप ये जान गए कि जॉन डीवी जो थे वह इसके पॉइनियर हैं और इसके फादर जो है डब्ल्यू एच किलपैट्रिक हैं। ओके, आप आगे जान लें।
किलपैट्रिक का मानना था कि बच्चों को अपनी रुचि के अनुसार अपने सीखने को निर्देशित करना चाहिए। यानी बच्चे किस बात में रुचि लेते हैं, उनकी रुचि किस बात में है, उसी के अनुसार अपने सीखने को निर्देशित करना चाहिए और प्राकृतिक अर्थों के माध्यम से अपने सीखने का अनुभव करने वाले अपने पर्यावरण का पता लगाने की अनुमति दी जानी चाहिए। ये जो परिभाषा है, ये जो डिफिनेशन है, ये कौन दिया था? तो ये किलपैट्रिक जी का ऐसा मानना है। Children should direct their own learning according to their interest, should be allowed to explore their environment, experimenting. देखिए, जो इन्वायरमेंट को वो जो एक्सप्लोर करेंगे वो अपने अनुभव के द्वारा करेंगे। They are learning through the natural sense. Okay, आगे जान लें आप। इस पद्धति के माध्यम से छात्र योजना बनाने, अब इस पद्धति से क्या-क्या फ़ायदे होते हैं छात्रों को? तो छात्र योजना बनाने, इसे लागू करने और इसका मूल्यांकन करने जैसे कौशल विकसित करते हैं। इस पद्धति के माध्यम से क्या करते हैं छात्र? तो छात्र एक प्लानिंग करते हैं। अब प्लानिंग तो हो गया, तो प्लानिंग को तो लागू करना होगा ना, अप्लाइड करना होगा और इसका इवोल्यूशन भी करना होगा। तो ये स्किल है जो छात्रों में पाई जाती है इस, इस पद्धति के माध्यम से। परियोजना का कार्य व्यक्तिगत रूप से या समूह में किया जा सकता है। यानी जो भी जो आप प्रोजेक्ट मेथड कर रहे हैं वो कैसे करेंगे, या तो आप इसे व्यक्तिगत करेंगे, ठीक है, या तो आप इसे समूह में करेंगे। ओके, आप आगे जान लें। इस पद्धति के माध्यम से छात्र योजना बनाने, इसे लागू करने, इसका मूल्यांकन करने जैसे कौशल विकसित कर लेते हैं। ओके, परियोजना का कार्य व्यक्तिगत रूप से या समूह रूप से किया जा सकता है। इस बात से तो आप परिचित हो गए, आप आगे जान लें। अब आता है कहानी विधि। कहानी विधि क्या है? पर्यावरण शिक्षा में सीखने के लिए यह विधि बहुत उपयोगी है। अब यहाँ से प्रश्न पूछे जाएंगे कि कहाँ पर कहानी विधि बहुत उपयोगी है, तो आप कह सकते हैं कि जो पर्यावरण शिक्षा में सीखने के लिए यह विधि बहुत ही उपयोगी है। इस विधि से विद्यार्थियों में विषय वस्तु के प्रति रुचि पैदा होता है, क्योंकि पर्यावरण शिक्षा में वो सीख लेते हैं और इस सीखने के माध्यम से, यानी इस विधि के माध्यम से विद्यार्थी में विषय वस्तु के प्रति रुचि पैदा होता है। इस विधि से शिक्षार्थियों को कोई भी ज्ञान बहुत आसानी से दिया जा सकता है। इस पद्धति के माध्यम से छात्र ज्ञान और सृजन प्राप्त करते हैं। आप आगे जान लें।
अब आता प्रश्न उत्तर विधि। अब ये प्रश्न उत्तर विधि क्या है, इससे भी आप अवगत हो जाएं। तो ये जो प्रश्न उत्तर विधि है, इस पद्धति में प्रश्न पूछकर पाठ का ज्ञान किया जाता है। इस विधि में शिक्षक और शिक्षार्थी दोनों प्रश्न पूछते हैं, यानी शिक्षक भी शिक्षार्थी से प्रश्न पूछते हैं और शिक्षार्थी भी शिक्षक से प्रश्न पूछते हैं। प्रश्नों का मुख्य उद्देश्य शिक्षार्थी को अपने विचार व्यक्त करने का अवसर देना चाहिए, ना कि अपने ज्ञान की जांच करना। तो आप इस बात को जान लें कि प्रश्न उत्तर विधि में प्रश्न पूछकर पाठ का ज्ञान बच्चों में, इसमें दोनों एक्टिव रहते हैं, यानी शिक्षक और शिक्षार्थी। और इसका क्या उद्देश्य होता है, तो विद्यार्थियों को अपने विचार व्यक्त करने का अवसर देना चाहिए, ना कि अपने ज्ञान की जांच करना। आप आगे जान लें। अब आता है असाइनमेंट विधि। अब ये क्या होता है असाइनमेंट विधि, इसे भी आप गौर करें। इस विधि के माध्यम से क्या होता है, इस पद्धति में पूरे पाठ्यक्रम को छोटे भागों में विभाजित किया जाता है। यानी जो असाइनमेंट जो मेथड होते हैं, इसमें जो पाठ्यक्रम होते हैं उसको फ्रैगमेंट्स यानी छोटे-छोटे टुकड़ों में बांट दिया जाता है। छात्रों को एक निश्चित समय में एक कार्य पूरा करने के लिए दिया जाता है। इस पद्धति में शिक्षक प्रत्येक छात्र पर व्यक्तिगत रूप से ध्यान दे सकता है। किस विधि में छात्र पर शिक्षक व्यक्तिगत रूप से ध्यान सकते दे सकते हैं, तो वह असाइनमेंट विधि। आप आगे जान लें। ओ आगे आपने यूनिट कंप्लीट कर ली। यदि आपको वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो लाइक करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।